दोस्तों, चुनाव प्रचार के आखिरी दिन समाजवादी पार्टी की सांसद Dimple Yadav कानपुर में थी। कानपुर के सीसामऊ में उपचुनाव हो रहा है। इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी प्रत्याशी हैं और आप देख सकते हैं किस तरह से सीसामऊ की सड़कों पर जन सैलाब उमड़ पड़ा है। प्रचार के आखिरी दिन Dimple Yadav पहुंची। मैनपुरी की सांसद जो अभी तक करहल में चुनाव प्रचार कर रही थी, वो अचानक सीसामऊ पहुंची और सीसामऊ में नसीम सोलंकी को जिताने के लिए उन्होंने लोगों से अपील की। Dimple Yadav के साथ समाजवादी पार्टी और इंडिया गठबंधन की प्रत्याशी नसीम सोलंकी भी थी और Dimple Yadav के साथ नजर आई समाजवादी पार्टी की बड़ी नेता जूही सिंह। जूही सिंह भी इस रोड शो में Dimple Yadav के साथ थी। उनके साथ समाजवादी पार्टी की बाकी तमाम नेता भी थी। मछली शहर की विधायक Ragini Sonkar भी Dimple Yadav के साथ नजर आई। दोस्तों, जैसे ही Dimple Yadav और Ragini Sonkar का आमना सामना हुआ तो Dimple Yadav ने Ragini Sonkar से उनका हालचाल पूछा तो Ragini Sonkar ने Dimple Yadav का अभिवादन करते हुए उसी गाड़ी के ऊपर खड़े होकर Dimple Yadav के पैर छुए, उनका आशीर्वाद लिया और Dimple Yadav ने भी Ragini Sonkar के कंधे पर हाथ रखकर उनको आशीर्वाद दिया और उनका हालचाल भी पूछा। इस दौरान नसीम सोलंकी भी थी। नसीम सोलंकी भी लोगों का अभिवादन कर रही थी। इस रोड शो में आगे की तरफ समाजवादी पार्टी के तमाम नेता पैदल चल रहे थे, कांग्रेस के नेता थे। कानपुर में इंडिया गठबंधन से लोकसभा चुनाव लड़ चुके आलोक मिश्रा भी इस रोड शो में दिखे, वो भी आगे आगे चलते रहे। विधायक अमिताभ वाजपेयी भी नजर आए और इस रोड शो में जिस तरह से समाजवादी पार्टी के झंडे नजर आए, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ताओं का जोश नजर आया, वो ये बताने के लिए काफी है कि सीसामऊ का माहौल क्या कुछ कहता है। दोस्तों, Dimple Yadav ने बिल्कुल आखिरी दौर में सीसामऊ में रोड शो करके चुनाव को नसीम सोलंकी के और भी पक्ष में कर दिया है। इससे पहले akhileshyadav ने भी नसीम सोलंकी के लिए जनसभा की थी, उनके लिए वोट मांगे थे। तो शिवपाल सिंह यादव ने कई जनसभाएं कई जनसभाएं उन्होंने नसीम सोलंकी के लिए की। सुनील साजन भी जनसभाएं करते रहे, Ragini Sonkar रैलियां कर रही थी, इकरा हसन रैलियां कर रही थी और अब समाजवादी पार्टी के स्टार प्रचारक akhileshyadav की पत्नी और मैनपुरी की सांसद Dimple Yadav ने आखिरी दौर में मोर्चा संभाल लिया और इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी के लिए लोगों से वोट मांगे, उनके लिए समर्थन मांगा। अब दोस्तों, इरफान सोलंकी सलाखों के पीछे हैं, महाराजगंज की जेल में हैं, उनको जमानत मिल चुकी है, लेकिन फिलहाल वो सलाखों से बाहर नहीं आ सकते हैं क्योंकि तमाम मामले हैं। लेकिन इधर इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी मजबूती के साथ चुनाव लड़ रही हैं। रोड शो के दरमियान आप देख सकते हैं Dimple Yadav के साथ नसीम सोलंकी हैं, Ragini Sonkar हैं, पीछे जूही सिंह हैं, रीबू श्रीवास्तव हैं और आप देख सकते हैं उज़मा इकबाल सोलंकी जो कानपुर में समाजवादी पार्टी की नेता हैं, वो भी Dimple Yadav के साथ नजर आ रही हैं। इस रोड शो में उनके साथ मौजूद हैं। पीछे तमाम गाड़ियों का काफिला है, गाड़ियों का काफिला चल रहा है और इधर आप देख सकते हैं कि आगे समाजवादी पार्टी के नेता हैं, कार्यकर्ता हैं, हाथों में समाजवादी पार्टी का झंडा लेकर चल रहे हैं।
पूरी जबरदस्त भीड़ है, हर तरफ समाजवादी पार्टी के झंडे हैं, समाजवादी पार्टी के कार्यकर्ता हैं और जब आप आगे से लेकर पीछे तक इस पूरे नजारे को देखते हैं तो आपको हर तरफ सिर्फ समाजवादी पार्टी के लोग नजर आते हैं। नसीम सोलंकी, Dimple Yadav जिंदाबाद के नारे लग रहे हैं। इरफान सोलंकी का मुखौटा ओढ़ कर भी, मुखौटा पहनकर भी, फेस मास्क लगाकर तमाम नौजवान इस पूरी रैली में पहुंचे हुए हैं नसीम सोलंकी का उत्साह बढ़ाने के लिए, उनको ताकत देने के लिए। और जाहिर सी बात है, आखिरी मौके पर जब Dimple Yadav ने रोड शो कर दिया तो ये रोड शो नसीम सोलंकी को और भी ज्यादा ताकत देने वाला होगा। अब दोस्तों, सीसामऊ समाजवादी पार्टी का गढ़ है, इरफान सोलंकी का गढ़ है। 2012, 2017, 2022 इन तीनों चुनाव में इरफान सोलंकी यहां से चुनाव जीते हैं, विधायक बने हैं, लेकिन क्योंकि उनको सात साल से ज्यादा की सजा हुई, इस वजह से उनको इस्तीफा देना पड़ा, उनकी सदस्यता चली गई और उनकी सदस्यता जाने के बाद इस सीट पर उपचुनाव हो रहा है। 20 नवंबर को यहां वोट डाले जाएंगे सीसामऊ में और 23 नवंबर को यह पता चलेगा कि सीसामऊ का अगला सरताज, सीसामऊ का अगला सिकंदर कौन है, कौन चुनाव जीतेगा। यहां नसीम सोलंकी का मुकाबला बीजेपी के सुरेश अवस्थी से हो रहा है। सुरेश अवस्थी उनके सामने प्रत्याशी हैं और सीसामऊ की सीट पर जोरदार टक्कर देखने को मिल रही है। अब दोस्तों, यह देखना होगा कि Dimple Yadav का रोड शो नसीम सोलंकी की जीत में कितना अहम किरदार बनता है। तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए ulta chasma uc और अपनी राय इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा।